कल का दिन काला दिन बन गया सभी निगम पार्षद घर से ये सोच कर आये थे कि वो उस बंदिर में जाकर अपनी शपत लेंगे और कल उनका पहला दिन इतिहास में दर्ज होगा उस इतिहास के दिवस को आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने उनके विधायकों ने जो दिन बनाया उसके लिए आज हम सब यहाँ पर राजगाट पर शांती पूर्वक परदर्शन करने के लिए आए ये लोक तंत्र की हत्या है आम आदमी पार्टी को ये मालूम ही नहीं कि विपक्ष में कैसे रहते हैं और पक्ष में कैसे रहा जाता है जो वो विधान सबा में करते हैं वो कल उन्होंने यहाँ हमारे यहाँ सिविक सेंटर में भी वही किया पहली बार इतिहास में हम पंद्रा साल सत्ता में थे हमारे यहाँ निगम पार्शदों वोणने आम पादमी पार्टी के निगम पार्षद रहे हो या उनके एल्डर मैं उन सभी का संमान किया। केजरी वाल अराज अथा नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, केजरी वाल हाए, सम्विदान का अपमान करना छोड़ो, दोनों पार्टियों के संसकार का जो डिफरेंस है वो देखिए एक पार्टी जिसका जनवी अभी साथ आड़ वर्ष पूर हुआ है अंदोलन से निकली हुए पार्टी है जनता से जूट बोलके कि करप्शन के विरोद में हम जनता की सेवा करेंगे most corrupt party है किसी कानून को ना मानने वाली पार्टी है किसी समिधान को भारत के समिधान का जो डॉक्टर भीमराव अंबेटकर जी ने बनाया था मैं समझता हूँ उन्होंने कल एक बार फिर डॉक्टर भीमराव अंबेटकर जी का अपमान किया है आज भी दो एक प्रदर्शन और एक धरना चल रहा है दिल्ली के अंदर मानसिक्ता देखिए आम आदमी पार्टी के नेता एल जी सहाब के घर के अंदर गुसके तोड़ फोड़ करने की कोशिश कर रहे है दंबा कर रहे हैं जैसा कल उन्होंने हाउस में किया और एक तरह भारत्य जन्ता पार्टी के पार्शन अपनी मांग को ले करके शांति पूर्ण धरना कर रहे हैं बापू की समाधी के बाहर एक बात और मैं अपने मीडिया के बंदूओं के माध्यम से केजरिवाल सहाब से पूछना चाहता हूँ पिछली बार जब निगम में उन्होंने 30 एल्डर मैं मनोनोईत किये थे उनकी शपत भी हुई थी उनकी वोट भी हुई थी तो इस बार कौन सी समस्या आ गई एल्डर मैं का मनोने होना टीम्सी एक्ट में लिखा है समिधान के अनुसार है इसमें कौन सी गलत बात हो गई तो वह शबत क्यों नहीं लेंगे ये बात मैं आप सब के माध्यम से केजरिवाल सहाब से पूछना चाहता हूँ अगर इस बात में कोई गलत बात है जा उनको लगता है कि ये बात ठीक है तो मीडिया के सामने आकर के इस बात का चवाब दे हमारे बीच में यहाँ पर हमारे वरिश नेता हमारे बीच में है उन सब का भी संबोधन रहेगा मैं दक्षिनी दिल्ली नगर निगम के सांसक भाई रमेश विदूडी जी से हगरे कर रहा हूँ किर्प्या आए और अपनी बात संक्षेप में रखें भाई रमेश विदूडी जी लोग तांतरी कितिहास में कल का दिन दिल्ली वालों के लिए बहत शर्म लाग था कि कितनी बेहियाई से अर्विन केजिवाल के पार्षट गुंडा गर्दी पे उतारू थे कोई कुर्सी उठाके मार रहा है कोई माइक तोड़ा है कोई टेबल पे आसन पे चड़कर पीटा सीन अधिकारी से माइक छीन रहा है मेरे पार्षट ये अर्जन महरवा जो बेहने बैठी हैं कुसम भी होंगी बेबी इंदर कर होंगी इनके हातों पे किस तरह से बलेड और काज के टुकड़ों से वार किये गए शरत कबूर को भी हमने देखा किस तरह से उसको गहल किया गया उसके बावजूद भी जब सदन प्रारम होना था 11 बजे हमारे सभी सांसर सभी विधायत सभी पार्शत महां शांती से बैठे हुए परतिक्षा कर रहे थे कि कब ये लोग आएंगे और सदन की करवाई प्रारम होगी और जब शबत प्रारम हुई तो ये प्लैनिंग से 11 बच के 49 मिर पर आये और आते हिन्होंने हंगामा शुरू किया और इस सब कुछ हो रहा था अर्विन केजिवाल के इसारे पर पिछले दो दिन के आप उसके ट्वीट देखिए उसकी भाशा देखिए वो दो दिन से अप अपने सदन में जाके करना क्या है आतिशी जिस तरह से चप्पल और जूते मानने के लिए वो वीडियो हम सब ने देखा है और ये लोकतंत्र के लिए शर्म नाख है ये अपने आपको क्रांतिकारी होने का दावा करते हैं पर इनको ये समझना चाहिए कि कुए में उच्छ उन्हें क्या कर रहे थे और दिल्दीक उन्होंने कितना शर्म नाख किया है कर पूरे विश्व में लेकिन हम आज इपने पार्षदों के माध्यम से उनको ये बताना चाहते हैं कि लोकतांत्रिक विवस्ता में चुनाव लड़ना सभी पार्टियों के दाइत हुए आपके अगया थे पास एक चोंतिस पार्षद हैं तो आप चुनाव लड़ने से डर क्यों रहे हैं उनने देटेश पठ्ट में खुदि मेर का नौमिनेशन हो रहा था और Ukraine to अपने उस हार को छुपाने के लिए अपने उस डर को छुपाने के लिए उन्हों ने घुंडा करती का सारा लिया जिसके हम सब निंदा करते हैं और आज इस मंच के माध्यम से हम ये मान्यो प्राजय पाल से महोदे से ये निवेदन करते हैं कि आप एक कमेटी बनाएं पीटा सीन अधिकारी से रिपोर्ट मंगाएं उस कमेटी से जाज कराएं और जिन लोगों ने कर सदन में गुंडा गर्दी किये उनके खिलाब को ठोर क आगे जुगेगी नहीं इनकी हर गुंडा गर्दी का जवाब उनकी भाशा में दिया भी जाएगा उनको समझाया भी जाएगा लेकिन लोगतांत्रिक तरीके से करेंगे विवस्ता से करेंगे और उनको इस बात के लिए बात दे करें कि वो भी उस लोगतांत्रिक विवस्त देलाई जाए और एक बार वोटिंग हो जाए सब के सामने आ जाए कि अर्विन केजिरी वाल कहां खड़े हैं उनकी उकात क्या है वो दिल्ली की जंदा देख लेगी आप सब लोग पुरी भरी भात्रा में यहां आया है सुबे से आप लोग यहां बैठे हैं और आप सब हुआ इसके की जाए उतनी कम है हमारे जितने निघंपार्षत जीत कर आए हैं उनके जो पहले निघंपारसत हैं जो पहली वार जीत आहीं उनके हर पारसत के मन में ये एक इच्छा होती है उनके परिवार के लोग भी होते हैं कि आज हमारे परिवार का कोई बेक्टी सदन के अंदर आज महासाफ़त लेने के लिए जा रहा है लेकिन आज कल का जो मौहाल था मैं समझता हूं ये बहुत अलग तांतिक है जिस तरीके से पिटा सीनतगारी क मेरे साथ जुर बवर किया गया हमारे क्यों के साथ मैं अकेला बढ़क था मेरे साथ प्रिया कमबोज जी आась बैठी है हमारे निगम परसथ मेरे खिलाब उन्होंने अब सब्दों का प्रोग किया आज जब मैं सुबह अपनी निगम पारसत को लेकर मैं कलास नगर के दोरे पर था तो जितने सभाई कर्मचारी थे और जितने वहां के लोग थे गलियों में वो सम निकल के कह रहे थे यानिन जी यह आप बिल्कुल सही क देखिए कि तरफ से जो प्रदोशन है वो किया जा रहा है राजगार के साथ आप देखार के से अपनी सारी मर्यादा के तमाब भूल गये हैं विधाया का उप्रति नहीं होगी राम विर सिंग विधूरी भी यहां पर मौझुद है और यह सब जो बिरोध प्रतोशन है वि कि तरफ से की गई है कि यह दिखाता है कि अगर अपने च्छेत को लेकर दिली की आवाज हम लोगों को मांसों से दिली के मंत्री हैं अनुने दिली एल जी को यह कहा कि जिस परीगे से जो तस नाम पनोनित किये गए विचार करना की और भारत के लोगते को लेकर आम आदनी पार्टी के द्वारा भी जेपी पनिशारा का साधा है और पर दिली के से हाद पाई कुर्षिया जो विवस्था का बिगाड़ी गई जिसके चलते कल महां को होता चुना भी जो है कल सदन में नहीं वोपाया उसी के विरोध में आज भारती जंदा पार्टी के य कौन सी आफ़ता जाती है लेकिन उनका काम दुस्थता का है उनका काम निश्थता का है भारत मता की भारती जंदा पार्टी भारती जंदा पार्टी धन्यवाद भाई जैपरकास जेपी जी आपने मुझे यहां अपनी बात रखने का मौका दिया है हमारे दीक आज हम सब नव निर्वादित निगम पार्शर महात्मा गांधी की समाधी पर राज घातवर इसलिए बैठे है कि शांती के पुजारी महात्मा गांधी जी ने ये कहा था कि लोग संत्र में अपनी बात शांते पुर्वत करिए रखी चाहिए कल जो कल यहां पर हुआ सिविक सेंटर में मैं भी निगम पार्शर के लाते वहां था पहली बार चुना गया और मैं सोचकर गया था कि जब हम जाएंगे तो वहां हमारी शबत होगी उसके बाद हम महापौर के लिए महापौर के लिए स्टैलिंग कमेंटी के लिए मतदान करेंगे और उसके बाद शाम तक हम आएंगे रात को पाद साड़े आठ बजे तक जब भी सदन समाप्त होगा संपत होगा लेकिन जब हम चल सुबह वहां गए हमने हस्ताक्षर किये और करने के बाद जब हमारा वहां प्रवेश हुआ तो मैं देखकर दंग रह गया कि वहां जब आम आदमी पार्टी वाले निगम पार्शद आए और उनके साथ मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि जो निगम पार्शद नहीं थे वो भी सदन के अंदर थे और मैं पत्रकार बंदों से कहना चाहता हूँ आपके पास वीडियो फुटेज है उनमें आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत सारे निगम पार्शद भी नहीं थे वो भी सदन के अंदर थे